नमस्कार दोस्तों, Aru Legal Academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के सेगमेंट में हम बात करेंगे कि यदि आप दाखिल खारिज नहीं करवाते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, और यदि आप दाखिल खारिज नहीं करवाए हैं तो जो आपकी ज़मीन है या प्लॉट है उसको बेच सकते हैं या नहीं। और दाखिल, तीसरा क्वेश्चन ये है कि दाखिल खारिज कितने समय तक दोस्तों मान्य रहता है। तो आज इस बारे में बात करते हैं, जो भी क्वेश्चन है इनके डाउट को समझते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप इस जानकारी से जो भी वीडियो अपलोड करता हूं उससे अवेयर हो सकें, आपको जानकारी हो सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों जो पहला सवाल ये है कि दाखिल खारिज आप ना करवाएं तो उस कंडीशन में क्या होता है। जैसे दोस्तों आप दाखिल खारिज नहीं करवाते, या मान लीजिए कोई ज़मीन खरीदा है, कोई प्लॉट खरीदा है, जैसे कोई प्रॉपर्टी आप खरीदते हैं उसका दाखिल खारिज नहीं करवाते, तो दाखिल खारिज ना करवाने कंडीशन में दोस्तों ये होता है कि दाखिल खारिज का मतलब ये होता है कि जब आप किसी प्रॉपर्टी को ख़रीदते हैं तो ख़रीदने के बाद जो बेचने वाला होता है उसका नाम प्रॉपर्टी से खारिज हो जाता है और आपका दाखिल हो जाता है, आपका नाम वहाँ पर चढ़ जाता है। लेकिन दाखिल खारिज आप नहीं करवाते तो आपका नाम वहाँ पर नहीं चढ़ता। तो जो उसकी खतौनी होती है प्रॉपर्टी की, जैसे आप खतौनी आप नहीं निकाल पाए क्योंकि आपके नाम की खतौनी नहीं होगी, तो जब खतौनी नहीं होगी आपके पास तो आप उस डॉक्यूमेंट के जो असली मालिक हैं, जैसे आपके कोई किसी को दिखाना हुआ तो आप किस प्रकार से दिखाएंगे कि ये प्रॉपर्टी मेरी है। सिर्फ आप bainama का डॉक्यूमेंट दिखाएंगे Ragistry वाला, लेकिन आपकी जो खतौनी है उस आपके पास खतौनी नहीं निकाल पाएंगे। तो खतौनी नहीं होगी, जब आपके पास खतौनी नहीं होगी तो दोस्तों उसके लिए आपको काफ़ी नुकसान है। जैसे आपकी ज़मीन है, आप उस ज़मीन में कोई भी लोन लेना चाहते हैं जैसे उसकी, तो आप किस प्रकार से ले पाएँ क्योंकि खतौनी आप नहीं दिखा पाएंगे, आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं होगा उस प्रॉपर्टी का। और दोस्तों उसमें यह भी पर इस तरह की कई सारी परेशानी आपके सामने आएंगी। और खतौनी के बिना यदि मान लीजिए कोई डिस्प्यूट उसमें हो जाए तो खतौनी के बिना आप कोई भी जो केस है कोर्ट में केस नहीं कर पाएंगे। और जैसे आपको मान लीजिए ज़मीन है जिसको आपने ख़रीदा है उसकी मेड़बंदी करवानी है, तो उसके लिए आप किस प्रकार से एसडीएम कोर्ट में एप्लीकेशन दे पाएंगे कि हमको इसमें मेड़बंदी करवानी है, क्योंकि आपके पास खतौनी नहीं होगी, आपने चकबंदी जो वो दाखिल खारिज आपने नहीं करवाया तो आप चकबंदी की जैसे होती है तो उसमें जो मेड़बंदी होती है, सॉरी, तो मेड़बंदी आप किस प्रकार से करवा पाएंगे आपके पास जैसे खतौनी नहीं है तो। और जैसे उसमें कोई भी किसी तरीके का कोई विवाद हुआ तो आप उसमें केस किस प्रकार से कर पाएंगे बिना खतौनी के, आपके पास इस बात का सबूत नहीं होगा।
तो क्योंकि खतौनी जो होता है एक महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट होता है और वो खतौनी तभी आपकी निकाल सकते हैं, बनती है जब आप उस प्रॉपर्टी का दाखिल खारिज करवा लेते हैं। दूसरा सवाल ये है दोस्तों कि बिना जो दाखिल खारिज की ज़मीन को आप बेच सकते हैं या नहीं, उसमें आपको बेचने का अधिकार है या नहीं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन ये है कि आप ज़मीन को बेच सकते हैं, लेकिन जो खरीदने वाला है अगर वो व्यक्ति होशियार हुआ, उसने सारी चीज़ें चेक कर लिया, तो आप देखेगा कि वो उसमें आपके नाम की खतौनी नहीं निकलेगी। अगर तो उस अगर वो होशियार हुआ, उसको किसी ने बता दिया, उसने कहीं से पूछा, तो वो उस ज़मीन को लेने से मना कर देगा, क्योंकि वो सोचेगा कि कहीं इस प्रॉपर्टी पर जो पुराना मालिक था उसने कोई लोन तो नहीं ले रखा, इसलिए दाखिल खारिज रुका हुआ है। तो इस तरीके की समस्या आती है दोस्तों। प्रॉपर्टी आप बेच सकते हैं लेकिन आपको समस्या आएगी, तो इस तरह से चेक करके ही प्रॉपर्टी लें। अगर प्रॉपर्टी ले लिया है तो उसमें दाखिल खारिज आप ज़रूर करवा लें। तीसरा सवाल दोस्तों यह है कि जो प्रॉपर्टी आप लेते हैं यानी रजिस्ट्री करवाते हैं तो उसका जो दाखिल खारिज है जो कितने दिन तक करवा लेना चाहिए। तो दोस्तों जो प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र एक्ट की जो सेक्शन है एट के अंतर्गत बताया गया है कि जो भी जो विक्रेता होता है, जिसकी प्रॉपर्टी होती है, जैसे ही वो प्रॉपर्टी को बेचता है तो उसके जो अधिकार होते हैं, जो प्रॉपर्टी को खरीदता है क्रेता, लेने वाले व्यक्ति को उसके अधिकार ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो प्रो, जो प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र एक्ट की जो सेक्शन एट है, धारा आठ है, वो ये बात करती है कि जो भी प्रॉपर्टी का मालिक होता है यानी स्वामी होता है, जैसे ही वो अपनी ज़मीन को बेचता है किसी व्यक्ति को, और जो खरीदने वाला होता है क्रेता, लेने वाला, जैसे वो प्रॉपर्टी को खरीद लेता है तो जो पहले वाला मालिक होता है उसके अधिकार खरीदने वाले व्यक्ति को ट्रांसफ़र हो जाते हैं। और जो दाखिल खारिज का दोस्तों जो समय सीमा होती है, ये तीन महीने के अंदर आपको दाखिल खारिज करवा लेना चाहिए। जैसे आप कोई भी प्रॉपर्टी, प्लॉट या ज़मीन खरीदते हैं तो उसका जो दाखिल खारिज का जो समय होता है दोस्तों, तीन महीने के अंदर आपको करवा लेने चाहिए। और जैसे ही आप दाखिल खारिज करवा लेते हैं तो उस प्रॉपर्टी पर जो व्यक्ति खरीदता है, जैसे आप खरीदते हैं, खरीदार हैं, तो आपका नाम चढ़ जाता है और आपके नाम के आप उस वहाँ से खतौनी निकाल सकते हैं और आपका नाम वहाँ पर शो होने लगेगा। तो जो पहला वाला व्यक्ति है उस प्रॉपर्टी को दोस्तों नहीं बेच सकता, क्योंकि जो भी खरीदेगा देखेगा आपके नाम प्रॉपर्टी वो हो चुकी है। तो इसलिए दाखिल खारिज कराना बहुत ही ज़रूरी होता है दोस्तों। जैसे ही आप दाखिल खारिज करवा लेते हैं उस प्रॉपर्टी पर आप कुछ भी कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप उस पर लोन लेना चाहें तो लोन ले सकते हैं, आप उसकी मेड़बंदी करवाना चाहें तो मेड़बंदी करवा सकते हैं, या कोई भी आप कंस्ट्रक्शन कराना चाहें, कुछ बनाना चाहें तो आप बिल्कुल बना सकते हैं, क्योंकि स्वतंत्र हो जाते हैं आप और आपके पास इस बात का प्रूफ हो जाता है, खतौनी भी आपके पास रहती है।
तो ये सारे अधिकार आपको मिल जाते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने दी है आपको ज़रूर पसंद आएगी। इस तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और जानकारी आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक बटन प्रेस कर दीजिए और हर उस प्लेटफॉर्म पे इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे लोगों को जानकारी हो सके कि दाखिल खारिज करवाना कितना ज़रूरी होता है और ना करवाएं तो क्या परेशानी हो सकती है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much watching for this video. Stay connected. जय हिंद एंड जय भारत।